मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है एन के LifeScience चैनल पर। रांची यूनिवर्सिटी रांची से मैंने अपना PG in Zoology कंप्लीट किया है। उस टाइम लॉकडाउन जो है लगा हुआ था और कम्प्लीटली जो है अनलॉक नहीं हुआ था। ये मेरा जो PG है वो उन्नीस इक्कीस सेशन था, तो उस टाइम लॉकडाउन कम्प्लीटली हटा नहीं था। इसीलिए हमने डिसाइड किया था कि हम जो भी रिसर्च वर्क करेंगे वो बेसिकली जो है हमारा थियोरेटिकल होगा, ऑनलाइन रिसर्च वर्क होगा, जो हमको फील्ड विजिट जो है उसको मिनिमाइज़ करके इस वर्क को कंप्लीट करना है। फिर भी हमने फील्ड विजिट किया था, कॉलेज कैंपस के अंदर जो अवेलेबल था वहाँ से हमने मटेरियल को कलेक्ट करने का कोशिश किया था। लेकिन ज़्यादा डिस्टेंस में किसी इंस्टीट्यूट पर जाकर इंटर्नशिप वगैरह करने का कोशिश नहीं कर पाया क्योंकि लॉकडाउन था। तो यहाँ पर यदि आप इंटरेस्टेड हैं कि ऑनलाइन अपने रूम में बैठे हुए अपना सेमेस्टर फोर का जो PG Semester 4 है उसका डिजर्टेशन कैसे बनाएं, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। देखिए मेरा जो टॉपिक था वो था morphological study of insect with forensic importance. वैसा इंसेक्ट का मॉर्फोलॉजी स्टडी करना था, मतलब बाहरी रूपरेखा स्टडी करना था किसी भी इंसेक्ट का जिसका इम्पोर्टेंट है forensic important, forensic, forensic science में। मतलब कोई भी ऐसा इंसेक्ट जिसका फॉरेंसिक साइंस में इम्पोर्टेंस है उसका मॉर्फोलॉजिकल स्टडी करना था और एक कंप्लीट लिस्ट बनाना था। तो इसके लिए मुझे फील्ड विजिट करके भी देखना था, डेड बॉडी पर देखना था कौन-कौन से इंसेक्ट आते हैं और कौन-कौन से इंसेक्ट जो है सो कितने रेट के साथ जो है रिप्रोडक्शन करते हैं डेड बॉडी में। पर ये मैंने अधिकतर जो है सारा ऑनलाइन कंटेंट ही कलेक्ट किया था। तो ये डिजर्टेशन जो है सो मैंने बनाया था सेमेस्टर 4 में, और ये डिजर्टेशन किसके लिए बनाया था, master of science in zoology का डिग्री अवार्ड के लिए। तो यहाँ पर इसी तरह से आपको फ्रंट पेज आपको बनाना है अपना। आप देखिए इस तरह से ऑनलाइन सॉफ्ट कॉपी जो है सो बना सकते हैं। उसके बाद आपको अपना सुपरवाइज़र का डिटेल जो है आपको इस तरह से देना है और फिर यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट एक लिखना है अपना डिटेल के साथ। एक सैंपल देख सकते हैं सर्टिफिकेट कैसे बनाया जाता है। इसको जूम आउट कर देता हूँ ताकि आप कंप्लीट सर्टिफिकेट को देख सकें। देखिए इस तरह से सर्टिफिकेट दिखता है, इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। उसके बाद आपको डिक्लेरेशन देना होता है। इसमें मेनली यही कहा जाता है कि जो मैंने अपना thesis लिखा है, डिजर्टेशन लिखा है, वो मेरा ओरिजिनल है, ऑथेंटिक है, मैंने अपना काम किया है। और यदि मैंने किसी से लिया भी है तो 25% से कम ही लिया है, उससे ज़्यादा अमाउंट में किसी का जो है कॉपी नहीं किया है मैंने। उसके बाद एक्नॉलेजमेंट में लिखा जाता है, सबको थैंक यू दिया जाता है कि किन्होंने मेरा मदद किया, हेल्प किया, उनको थैंक यू और ग्रेटिट्यूड दिया जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना कैसे लिखा है।
और उसके बाद आपको कंटेंट लिखना है। आ, तो कंटेंट आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा, मैंने उतना बेटर कंटेंट का यहाँ पर एक्सप्लेनेशन नहीं किया है, इसको और डिटेल में आप लिख सकते हैं। आ, इसको जल्दी जल्दी बनाना था, मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था और इसको मैंने अपने स्मार्टफोन से प्रिपेयर किया है, तो स्मार्टफोन में इतना टाइप करना बहुत ही लेंदी वर्क था, लेकिन क्या कर सकते हो, लॉकडाउन था। तो एब्स्ट्रैक्ट में क्या लिखना है, एब्स्ट्रैक्ट में एक तरह से आप एम लिखेंगे कि आप जो डेजर्टेशन करने जा रहे हैं उसका एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों कर रहे हैं आप डेजर्टेशन, और उसको आप सिंप्लीफाइड फॉर्मेट में यहाँ पर बताएंगे। और उसके बाद कीवर्ड कुछ दिया जाता है कि आपका डेजर्टेशन किस चीज़ से रिलेटेड है, कौन सा कीवर्ड आपके डेजर्टेशन को डिफाइन करता है। तो जैसे फॉरेंसिक साइंस से रिलेटेड ये डेजर्टेशन है तो फॉरेंसिक है। entomology इंसेक्ट का स्टडी कर रहे हैं इसीलिए entomology और इंसेक्ट। अब इसमें लार्वा का ग्रोथ देखेंगे इसीलिए लार्वा टर्म को भी दिया है। और इसमें मर्डर का इन्वेस्टिगेशन होता है तो इन्वेस्टिगेशन वर्ड को दिया है। अब इंट्रोडक्शन में देखिए, इंट्रोडक्शन सेक्शन में मैंने डेजर्टेशन का लिखा है कि Forensic Entomology क्या होता है, entomology क्या है, Forensic Entomology क्या है। इसको आप पढ़ना चाहते हैं तो डिटेल में पढ़ सकते हैं। उसके बाद मैंने हिस्टोरिकल केस बताया है कि Forensic Entomology का फर्स्ट केस कैसा था। और इसमें देखिए एक्चुअली हुआ क्या था, मक्खी के मदद से जो है चाइना में एक मर्डर मिस्ट्री को सॉल्व कर लिया गया था। आपको इस केस को डिटेल में पढ़ना है तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, मर्डर मिस्ट्री को कैसे सॉल्व कर दिया गया था एक मक्खी के मदद से, तो वो यहाँ पर है। और दूसरा केस है यहाँ पर कि एक डेड बॉडी मिलता है और उस डेड बॉडी को किसने मारा था उसको जानने के लिए जो है इस्तेमाल किया गया था लार्वा का, और उससे पता चला था। ये दूसरा करंट है। और अभी करंट मॉडर्न टाइम में देखिए 2004 में भी Forensic Entomology का इस्तेमाल किया गया था, उनमें से एक दो केस मैंने लिया है। तो यहाँ पर देखिए क्या करता है कि वो रात में कार को ड्राइव करता है और एक इलाके से दूसरे इलाके में जा कर के, दूसरे सिटी में जा कर के मर्डर करके वापस आ जाता है रात में ही। अब वो क्लेम करता है कि मैं तो अपना ही शहर में था, लेकिन यहाँ पर जो इंसेक्ट उसका गाड़ी में लगता है रात को, इस इंसेक्ट के मदद से हम लोग जान जाते हैं कि वो रात को ट्रैवल किया था, क्योंकि ये जो इंसेक्ट है वो ख़ास लोकेलिटी में ही जहाँ पर उसने जाकर के मर्डर किया था, सिर्फ और सिर्फ उसी इलाका में ये इंसेक्ट मिलता है, जहाँ पर उसका अपना घर है उस इलाका में नहीं मिलता था। तो इस इंसेक्ट के मदद से हम लोग जान गए थे कि रात को उसने ट्रैवल किया था उस सिटी में और वहाँ ट्रैवल किया था, आने के आपने मर्डर किया है। तो कंफर्मेशन था ये। आ, उसके बाद यहाँ पर आ, और भी उसके बाद यहाँ पे टर्मिनोलॉजी को एक्सप्लेन किया गया है कि पीएमआई क्या होता है, पोस्ट मॉर्टम इंटरवल, मतलब मरने के बाद देखिए यहाँ पर डिफिनेशन दिया हुआ है, the length of time between death and corpse discovery and autopsy perform. Autopsy perform मरने के बाद ऑटोप्सी परफॉर्म करने के बीच में जो टाइम है, यहाँ पर डेड बॉडी मर गया है और यहाँ पर यदि हम ऑटोप्सी परफॉर्म कर रहे हैं तो ये जो टाइम बीत गया इसी को हम लोग पोस्ट मॉर्टम इंटरवल कहते हैं। मतलब मरने के बाद जब तक उसका ऑटोप्सी ना हो उस बीच जो टाइम बीत जाता है उसको पीएमआई कहते हैं। अब कोई मरा तो तुरंत तो उसका ऑटोप्सी हो नहीं पाएगा, थोड़ा सा टाइम लगता है ले जाने में या डेड बॉडी को देखने में, तो उसी टाइम को हम लोग कहते हैं। उस दौरान क्या होता है, कुछ इंसेक्ट जो है उस पर आ जाते हैं, मक्खी। देखिए यहाँ पर एक फ़िश है, इस पर मक्खी आ गया है, तो ये मक्खी क्या करेंगे, उस पर अंडा देंगे और उसका अंडा ग्रो करेगा और उससे फिर बच्चे पैदा होंगे इंसेक्ट का। तो उसके मदद से हम लोग जान जाते हैं कि कितना स्पीड से इंसेक्ट जो है सो उस पर अंडा देता है, कितना स्पीड में उसका अंडा ग्रो करता है और कितना स्पीड में उसका बच्चा जो है सो अंडा से निकल करके ग्रो करता है। उस टाइम ड्यूरेशन को नाप करके हम बता सकते हैं कि किसी डेड बॉडी पर कौन सा इंसेक्ट है और वो डेड बॉडी कितना देर से वहाँ पे मरा हुआ है। तो ये सब इंसेक्ट है जो बेसिकली सबसे पहले जो है सो आता है। यही सब इंसेक्ट मरने के बाद इंसान के ऊपर सबसे पहले अटैक करता है, डेड बॉडी पर अटैक करता है। तो इसका डेवलपमेंट कैसे होगा उसके आधार पर देखिए, मान के चलिए कि यदि डेड बॉडी पर हमको देखने को मिला है सिर्फ अडल्ट फ्लाई, यानी कि अभी तुरंत मर्डर हुआ है, यदि उसमें अंडा मिला है यानी कि कुछ ज़्यादा टाइम बीत गया है, उसमें इस लेवल का लार्वा मिला है यानी कि कुछ ज़्यादा और ज़्यादा टाइम बीत गया है, और यदि आपको इस टाइप का मिल गया है प्यूपा, मतलब बहुत ज़्यादा करीबन एक दिन का टाइम बीत चुका है, इस तरह से हम लोग अंदाज़ा लगाते हैं। ये Forensic Entomology. यहाँ पर देखिए यदि इंस्टार, इंस्टार जो है बच्चा जो है उसका लेंथ पाँच एम एम है, यानी कि डेढ़ दिन का टाइम ऑलमोस्ट हो चुका है। यदि दस मीटर का है तो अढ़ाई दिन का टाइम हो गया है, और चौदह से पंद्रह एम एम का है तो चार से पाँच दिन हो गया है डेड बॉडी का। तो इस प्रकार से हम लोग अंदाज़ा लगाते हैं। और यदि उसमें नया मक्खी एक अंडा दिया और उससे नया मक्खी जन्म ले लिया है तो छः से आठ दिन डेड बॉडी का हो चुका है। इस तरह से हम लोग अंदाज़ा लगाते हैं। एंटेमोटॉक्सोलॉजी है, इसमें क्या होता है कि यदि किसी को जहर दे करके मार दिया गया है तो इंसेक्ट उसको खाएंगे, इंसेक्ट खाएंगे तो इंसेक्ट भी जहर के कारण मर जाएंगे, या फिर इंसेक्ट के बॉडी में वो जहर मिलेगा। तो हम लोग इंसेक्ट का डायसेक्शन करेंगे और उसमें देखेंगे कि उसने खाया क्या, उसमें पॉइजन था। यदि उसके पेट में पॉइजन मिलेगा तो हम समझेंगे कि डेड बॉडी जो मरा था वो पॉइजन के कारण मरा था। तो इस तरह से हम लोग पता लगाते हैं। अब टाइप जो है सो इंसेक्ट क्राइम सीन पे पाया जाते हैं, तो डिप्टेरा और कोलियोप्टेरा दो मेनली ग्रुप है जो डेड बॉडी पर जो है सो जल्दी सबसे अटैक करते हैं। तो इनको हम लोग आइडेंटिफाई कराएंगे। पहला हमारा जो है सो ब्लो फ्लाइज है। ब्लो फ्लाइज का आपको यहाँ पर डायग्राम ब्लोज फ्लाइज का जो टाइप है, स्पीसीज है जो फॉरेंसिक इम्पोर्टेंस का है, वो ब्लू बॉटल फ्लाई है। इसका देखिए कैलीफोरा वैसीना नाम है इसका, और इस तरह से ये दिखता है। और इसी तरह से और आप देखिए ये एक और कैलीफोरा वोमिटोरा है, ये इस तरह से दिखता है। और फ्लाई ऑफ डेड है, ये देखिए ये सब जो है डेड बॉडी पर तुरंत अटैक करते हैं। कंप्लीट लिस्ट मैंने बनाया था, उसका डिस्क्रिप्शन दिया था कि वो कैसे अटैक करता है, लार्वा कैसे ग्रो करता है। ये छोटा सा डिस्क्रिप्शन है, इस तरह से फोटोग्राफ के साथ मैंने इसको बनाया है। उसके बाद हाउस फ्लाई आता है, तो हाउस फ्लाई का ग्रुप में भी और जो भी स्पीसीज हैं उसको भी डिस्क्राइब किया है मैंने। ये देखिए हमारा ये है मसीना जो है, मोसीना, और चीज़ फ्लाइज है हमारा, और डॉर्मेस्टिड बीटल है। अब यहाँ बीटल का सेक्शन आ गया। जो बीटल जो है कॉलियोप्टेरा ग्रुप से बीटल भी अटैक करते हैं, तो जो बीटल हैं अटैक करते हैं वो देखिए ये बीटल भी अटैक करता है डेड बॉडी पर, ये करते हैं, ये करते हैं और ये करते हैं, और इसको भी आप देखे होंगे बहुत सारा डेड बॉडी पर। तो इस तरह से उसके बाद लास्ट में देखिए मैंने डिस्क्रिप्शन दिया कि इनके अलावा मक्खी और बीटल के अलावा वेस्प, एंट और बी भी अटैक करते हैं। इनका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दिया है मैंने, इस पर भी आप स्टडी कर सकते हैं। मेथड मैंने क्या यूज किया था उसको एक रफ जो है सो मैंने लिख दिया है आ, कि कैसे मैंने यूज किया था मेथडोलॉजी। इसको आप और डिटेल में लिख सकते हैं। लॉकडाउन था, टीचर से भी ज़्यादा हेल्प नहीं मिला तो ये उतना बेटर नहीं किया है मैंने, इसको आप और बेटर कर सकते हैं अपने टीचर से हेल्प लेकर के। बाकी आप पढ़ सकते हैं। ये देखिए आ, मेरा ओरिजिनल फ़ोटोग्राफ है, ये मैंने अपने गांव के फील्ड में विजिट करके इसको लिया था और ये ओरिजिनल फ़ोटोग्राफ है, इसमें जो ऑब्जर्व किया था मैंने डेड बॉडी को। उसके बाद कंक्लूजन सेक्शन है कि इस रिसर्च से आप क्या कहना चाहते हैं, इससे क्या फ़ायदा होगा ह्यूमैनिटी को और इसका क्या मकसद है और क्या सजेशन देना चाहते हैं, वो सब आपको लिखना है। उसके बाद रेफरेंस और साइटेशन देना है, कहाँ से आपने रिसर्च किया और कैसे इस कंक्लूजन पर आप पहुँचे, तो ये सब साइटेशन है मेरा। तो ये सबको आप देख सकते हैं कहाँ से। इसी तरह से मैंने बनाया है, आप भी इसको बना सकते हैं। कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। डेजिटेशन कोई बड़ी बात नहीं है, इजी वर्क है। आपके पास लैपटॉप है तो आसानी से आप इसको थियोरेटिकल जो डेजिटेशन है उसको घर बैठे तैयार कर सकते हैं। प्रैक्टिकल के लिए आपको लैब या इंटर्नशिप जो है सो कहीं ज्वाइन करना पड़ेगा। Thank you, signing off.